हां जी वेलकम करते हैं तो अड़ा सारे हैं दा तो अड़े अपने चैनल स्टाडी एंड केरियर देवते सो लेके आयां जी स्टाफ नर्स पर तीन अड़ रिगार्डिंग एक नमा नोटिफिकेशन जेड़ा के कड़े आ गया है एम्स होस्पीटल बलो सो जेड़ी परती है ओ होनी है जी स्टाफ नर्स ते लेब अटेंडन दिया पोस्ट आने सो डिटेल चे इंफोर्मेशन दमांगे वीडियो नो इन तक जरूर देखे हो वीडियो शुरू करन तो पहला सारे ही स्टूडेंट ते पैंट पराम अनू रिक्वेस्ट या के जेड़े चैनल देखे पहली बार विजिट कर रहे है ओ चैनल नू सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दाब लबो जी ताके और वाली हार एक इंपोर्टेंट इन्फोमेशन दी वीडियो दा नोटिफकेशन तो आनू सब तो पहला प्राप्त हो सके नाल दी नाल अपने इंस्टाग्राम आते टेलीग्राम चैनल आनू जरूर जोईन और फॉलो कर लबो लिंक तो आनू डिस्क्रिप्शन दे विच मिल जानगे चैनल दे होते एक्जाम प्रेपरेशन दे नाल नाल आपन जॉब नोटिफकेशन भी प्रवाइड करवाँ दे हा आते पर ती नाल अर्लेटर हर एक इंपोर्टेंट इंफोमेशन शेयर किती जान दी है सो लेके चाल दे हां जी तो आनू ओफिशियल नोटिफकेशन दे होते हां जी जी में के तुसी देख सकते हो आपा आगे हां जी ओफिशियल नोटिफकेशन दे होते है नंबर एक ते जड़ी पोस्टा आ देखो टेक्नॉलिजियस्ट दी पोस्टा ठीका जी एक पोस्टा ने जिद्धा नंबर दो ते तुसी देख साकते हो जी पोस्ट है गी या टेक्निकल असिस्टेंट दी ते आपा देख देयां जी स्टाफ नर्स आ देखो जी आपा देख देयां आ देखो नंबर तेन नंबर पोस्ट आ जी नर्स ठीका जी नेम आफ दा पोजीशन वान मतलब एक पोस्ट हा minimum qualification B.Sc. nursing ते नाल डिप्लोमा इं नर्सिंग और मिडवाइफरी थ्री कोर्स फ्रॉम स्कूल नर्सिंग थ्री एर कोर्स ठीका जी मतलब जी एनने माले भी अप्लाई कर सकते ठीका जी स्टेट यां इंडिया दा अपने कोले certificate होना चाहिदा आरे नंबर ठीका जी या डिप्लोमा भी ते एक एह होगी स्टाफ नर्स दी पोस्ट एस तो अलावा नंबर चार ते नर्सिंग और ली एवी पोस्ट आ जी एदली 10th स्टेंडर पास होना चाहिदा एटलेस्ट वान इयर एक्सपिरियंस इन हॉस्पिटल इंस्टिट्ट नर्सिंग होम विद सम बैक्राउंड इन ओटी पेशन केर ठीका जी तो ए मन गया गया एज 35 साल रखी गई यह इनना स्पोस्ट आ ली ते अगए जडी पोस्टा हो देखता हो देखता हो देखता है ल स्टैंडर्ड पास क्वालिफिकेशन मंगी गई है वान इयर एक्सपिरियंस मंग गया गया इन रिल्वंट फीड़ दे विच जिनना को लेव अटेंडेंट दा डिप्लोमा वा ओ भी ओ उनली ज्यादा बेनिफिट आ अपलाई कर सकते है इस लिमेट 30 एर मंगी गई है सो हो देखो जी नोटिफिकेशन कर देया गया वा नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर इनवाइट सेप्लिकेशन दा फॉलूइंग पजीशन ठीका जी आ देखो एमस न्यू डैली द्वारा नोटिफिकेशन कर देया गया वा ते जेडे इंट्रस्टेड कैंडिएट ने वह आप द सारे डॉकुमेंटां दी आप दा रिजियूम बेच लाके ओधी मेल दी पीडिएफ बनाके पे जनिया मेल आइडिए ने आ दिती होई है ठीका जी मैनेजर.meg at the rate nvrc.ac.in ठीका जी इनू नोट कर लवो एस मेल आइडिए ते तुसी पीडिएफ बनाके सेंड करनी होएग शॉट लिस्टड कैंडिडेटर नो इन्फर्म कर दिता जावेगा लास्ट डेट 21 एपरल 2002 या ठीका जी एस तो लवा भाई हैंड भी तुसी या भाई पोस्ट भी सामेट करवा साग देवा ड्रेस दिता होया दा मेनेजर.me.g.resource.facility.national brain research center.nh8.nanual mode.manacer.goodgown.haryana ठीका ज जी ड्यू टू grant situation candidates can apply by post और फ्रू email दे फ्रू भी apply कर सकते हो ठीका जी pdf बना के तुसी mail send कर सकते हो कोई फीज नी कुछ नी लगना सो उमीदा तो आनों information वदिये लगी होगी जी वदिये लग दी हों दिया ता वीडियो नों like ते शेर जरूर कर दे करो मिल दे आजी next वीडियो दे विच नमी information नमी अपडेट लेके ताथ तक ले सत्चरी काल जुडे रहो तो अड़े अपने channel study and carrier देना channel नों subscribe करके bell icon नों दबना ना पूले उत्ता नवाद